पुनिश अर्मा और बंदिगी कालरा ने अब तक अपने इश्च के कारण काफी सारी सुख्यां बचोड़ी हैं भले ही आम दुनिया में इन दोनों की इसकी वज़े से आलोशना हुई हो लेकिन बिग बॉस के घर में अब तक इनको इससे काफी फायदा हुआ है वसे बिग बॉस के हर एक सीजन में ये आम बात है कोई न कोई दो अंजान प्रतियोगी एक दूसरे के प्रति आकरशित हो जाते हैं और फिर वो लोग सुर्ख्यां बटोरते हैं अलाकि जैसा कि हर एक रियालिटी शो में होता है कि शो पर बनने वाले रिष्टे एक वक्त के बाद सांसे गिनने लगते हैं वैसा ही कुछ बंदगी और फुनिश के रिष्टे में होना शुरू हो गया है बूट के अंसीन वीडियो में ऐसा देखा गया है कि पुनिश शर्मा ने बंदगी को उनकी इजाज़त की बिना चुलिया जिसके बाद बंदगी ने पुनिश के उपर चिला दिया बंदगी ने पुनिश से पूछा कि क्या आखिरकार उन्होंने बिना इजाज़त के ऐसे कैसे चुआ इसके बाद दोनों लोगों के बीच कुछ बाते होती हैं और बंद की कह देती हैं कि पुनिश उनके साथ ऐसा कुछ नहीं कर सकते हैं क्योंकि दोनों की शादी नहीं हुई है तो फिर इतने दिनों से जो ये दोनों प्यार का नाटक कर रहे हैं कि ये सब सिर्फ शो के लिए ही यह तो हमें नहीं पता वैसे आपके इस बारे में क्या मानना है हमें कमेंच करके बताना मत भूलेगा और बिग बॉस से जुड़ी हर खबर के लिए देखते रही है न्यूज एक्सप्रेस